नीमच के झुग्गियों में रहने वाली पांच बेटियां मुंबई में अपने टैलेंट से सबको झूमने पर मजबूर कर रही हैं। रियलिटी शो डांस दीवाने जूनियर्स में इनका सिलेक्शन हुआ है। बच्चियां नीमच शहर की एकता कॉलोनी से लगी झुग्गी बस्ती में रहती हैं। कई बार इन्हें एक वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता था, लेकिन इनका हुनर इन्हें मुंबई ले गया। एक्ट्रेस नोरा फतेही और नीतू सिंह ने भी जमकर इनकी तारीफ की। कोरियोग्राफर मर्जी पेस्तोनजी ने यहां तक कह दिया कि इस मंच से तुम्हारी शुरुआत है, अब तुम्हारे सपने पूरे होंगे। देश सहित दुनिया भर में लोग उनके डांस के दीवाने हो गए हैं। झुग्गी में रहने वाली सोफिया अब्बासी, रमिला भूरिया, आशा मायडा, अंजलि सारेल और सपना निमामा की उम्र 11 से 14 के बीच में है। सभी बच्चियां पास के ही सरकारी स्कूल में पढ़ती हैं। सोफिया अब्बासी ग्यारहवीं, रमिला भूरिया आठवीं, आशा मायडा आठवीं, अंजलि सारेल सातवीं और सपना निमामा तीसरी कक्षा की छात्राएं हैं। इनकी माएँ लोगों के घरों में बर्तन मांजती हैं, पिता हाथ ठेला धकाने या मंडी में हमाले का काम करते हैं। इनमें से एक बच्ची के सिर से पिता का साया भी उठ चुका है। बेटियों ने डांस शो में बताया कि कई बार एक वक्त का खाना ही नसीब होता है। कई बार कृषि मंडी में रात को जाकर दिन भर में बिखरे अनाज को समेटती हैं और घर लाती हैं, तब जाकर खाना पकता है। अपना दर्द बयां करते हुए इनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसी बस्ती में रहने वाले उदय सारेल भी इस बात की पुष्टि करते हैं। उदय ही इनके डांस ट्रेनर भी हैं। उदय डांस के रियलिटी शो में पहले हिस्सा ले चुके हैं। उदय कहते हैं कि बस्ती में ज़्यादातर लोगों के पास गरीबी रेखा के नीचे का कार्ड भी नहीं है, इस कारण सरकारी योजनाओं का लाभ भी नहीं मिल पाता। शो के दौरान नोरा फतेही ने पूछा कि आपका सिंक बहुत अच्छा है। उन्होंने बताया कि हमारे पास स्पीकर नहीं है, इसलिए हम मोबाइल फोन से प्रैक्टिस करते हैं। उन्होंने करके दिखाया तो अभिनेत्री नीतू सिंह की आंखें नम हो गईं। डांस के बाद नोरा फतेही ने पांचों बच्चियों को गले से लगा लिया।
सही है और मैं रखना चाहती हूँ।
आप रखना चाहती हो?
रख सकती हूँ?
हाँ।
ओके, गली गर्ल्स।
Thank you ma'am. Thank you ma'am.